Droupadi Murmu का आज अयोध्या का दौरा रहेगा। वहां के हालातों का जायजा लिया मेरे सहयोगी ने, एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं।
संसार के प्रथम व्यक्ति यानी राजाधिराज अयोध्या के सरताज भगवान श्री राम की जन्मस्थली अयोध्या आज भारत के प्रथम व्यक्ति यानी यहाँ के राष्ट्रपति Droupadi Murmu पहुंच रही हैं। उनका कार्यक्रम पहले से ही तय हो चुका है। तैयारियां आप तस्वीरों में देखिए किस तरह से तैयारियां की गई है। अगर उनके कार्यक्रम की बात की जाए तो किस तरह से उनका कार्यक्रम है, करीब साढ़े तीन घंटे का कार्यक्रम उनका अयोध्या में होने वाला है। चार बजे वो महर्षि वाल्मीकि एयरपोर्ट पर पहुंचेंगी, जहां पर उनका स्वागत करने के लिए राज्यपाल आनंदीबेन पटेल पहुंचेंगी। साथ ही साथ चार बज के पचास मिनट पर वो हनुमानगढ़ी पहुंचेंगी, जो अयोध्या के कोतवाल कहे जाते हैं, उनका दर्शन पूजन करेंगी। वहां से निकलने के बाद पांच बजकर पैंतालीस मिनट पर वो सरयू घाट पहुंचेंगी, जहां पर माता सरयू की वो आरती करेंगी। वहां से निकलने के बाद वो छह पैंतालीस पर रामलला के दर्शन के लिए ram mandir प्रांगण पहुंचेंगी। वहां से निकलने के बाद सात बजकर पंद्रह मिनट पर वो राम जन्मभूमि परिसर में स्थित कुबेर टीला पर पहुंचेंगे। वहां की भव्यता, वहां की सुंदरता को बहुत करीब से देखेंगे और उसके साथ साथ यहाँ की जो भौगोलिक स्थिति है उसका वो आकलन करेंगे, किस तरह से कितनी सुंदर बन गई रामनगरी अयोध्या, क्योंकि मामला आस्था का है, मामला जन जन के आराध्य भगवान श्री राम का है। उनके दर्शन के लिए, उनके पूजन के लिए देश की राष्ट्रपति Droupadi Murmu आज रामनगरी अयोध्या पहुंचेंगी। करीब साढ़े तीन घंटे का उनका यहाँ पर कार्यकाल रहेगा। साढ़े तीन घंटे तक वो रामनगरी अयोध्या में रहेंगी। आपको तैयारी की बात करें, किस तरह से देखिए साजो सज्जा की गई है। ये वीआईपी गेट है, जिस तरह से सभी लोग, चाहे प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो, उसी तरह से राष्ट्रपति जब आज आ रही हैं तो उनके लिए इस मुख्य द्वार को, गेट नंबर ग्यारह को फूलों से सजाया गया है। इसमें कुछ स्थानीय फूल तो कुछ बाहरी फूल भी मंगाए गए हैं राष्ट्रपति के स्वागत के लिए। देखिए किस तरह से तैयारी मुकम्मल है। अगर सुरक्षा की बात की जाए तो सुरक्षा की व्यवस्था भी बहुत ही चाक चौबंद है। पूरी तरह से मशीनरी पुलिस की जितनी है सारी लग गई है सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता करने के लिए। सारी मशीनरी, चाहे जिस रास्ते से Droupadi Murmu यानी राष्ट्रपति का काफिला निकलेगा, पूरी तरह से उसको एकदम से सैनिटाइज कर दिया गया है। जगह जगह पर बैरिकेडिंग कर दी गई है और उसी के साथ साथ सुरक्षा तंत्र पूरी तरह से एक्टिव है। जिस तरह से माता सरयू के घाट पर करीब एक से आ, सवा घंटा रहने वाली हैं, वहां की भी तैयारियां बहुत ही पुख्ता कर दी गई हैं। एसडीआरएफ, जल पुलिस, स्थानीय पुलिस और तमाम सुरक्षा एजेंसियां पूरी तरह से चौकन्नी हो गई हैं अपने राष्ट्रपति के रामनगरी अयोध्या में स्वागत के लिए। इंडिया न्यूज के लिए अनिल मिश्रा, अयोध्या। संसार के प्रथम व्यक्ति।
चलिए फिलहाल इसी रिपोर्ट के साथ इस बुलेटिन में भी इतना ही। आप बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।